Welcome to Tez Education साथियों, इस वीडियो में हम एमपीएसआई परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हिंदी के प्रश्न देखेंगे जो एमपीएसआई में भी पूछे गए हैं और उसी पर आधारित संभावित प्रश्न भी हमने ले रखे हैं। अगर आप हिंदी विषय में बहुत अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो हमारी पूरी क्लासेस देखिएगा, बहुत ही शानदार आपको प्रश्न मिलेंगे और हमारी हर क्लास का पीडीएफ आपको रिवीजन के लिए हमारे ऐप पर मिलेगा। व्हाट्सएप ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, नंबर नीचे चल रहा है। देखिए, सबसे पहला प्रश्न है कि आंगिक भाषा कौन सी भाषा के अंतर्गत आती है? विकल्प है कि शताब्दिक भाषा के अंतर्गत आती है या अशताब्दिक या शाब्दिक या फिर अशाब्दिक भाषा के अंतर्गत आती है आंगिक भाषा। तो आप याद रखिएगा, आंगिक भाषा जो है ये अशाब्दिक भाषा के अंतर्गत आती है। ठीक, विकल्प डी इसका सही जवाब है। अशाब्दिक भाषा होती क्या है साथियों? जिन्हें शारीरिक हाव भाव आदि के माध्यम से प्रकट किया जाता है ना, वह भाषा अशाब्दिक भाषा कहलाती है। ठीक है, जो शब्दों के माध्यम से नहीं बल्कि शरीर के हाव भाव के माध्यम से प्रकट की जाती है। ठीक है, चलिए प्रश्न है कि निम्नलिखित में स्थानीय भेदों के आधार पर कई बोलियां प्रचलित रहती हैं। भाई बताइएगा, बोली में स्थानीय भेदों के आधार पर कई बोलियां प्रचलित रहती हैं या विभाषा में या राष्ट्रभाषा में या राजभाषा में? देखिए एमपीएसआई 2017 का पूछा गया प्रश्न है, सब लोग आंसर जरूर कमेंट करते चलें, ठीक है, जिससे ये भी पता चलेगा कि आपका स्कोर कितना रहेगा। तो आपको याद रखना है इसका सही जवाब साथियों विकल्प वी विभाषा। विभाषा में स्थानीय भेदों के आधार पर कई बोलियां भाई प्रचलित रहती हैं, किसमें? विभाषा में। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है कि किस भाषा को हिंदी की जननी कहा जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न है, पटवारी में पूछा गया है। तो भाई हिंदी की जननी अंग्रेजी को कहते हैं या बंगाली को, संस्कृत को कहते हैं या उर्दू को? तो आप याद रखिएगा हिंदी की जननी साथियों कहा जाता है संस्कृत को। किसको कहा जाता है? संस्कृत को कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि खड़ी बोली के लिए सुनीति कुमार चटर्जी ने किस शब्द का प्रयोग किया है? तो सुनीति कुमार चटर्जी ने खड़ी बोली के लिए जनपदीय हिंदुस्तानी का यूज किया है या वर्नाक्युलर हिंदुस्तानी का या कौरवी या फिर रेख्ता का यूज किया है सुनीति कुमार चटर्जी ने। तो आप याद रखिएगा इन्होंने हिंदी के लिए, इन्होंने सॉरी खड़ी बोली के लिए यूज किया है जनपदीय हिंदुस्तानी। किसके लिए भाई? खड़ी बोली के लिए। नेक्स्ट प्रश्न है कि भाई देसी हिंदुस्तानी किसने यूज किया? देसी हिंदुस्तानी यूज किया था भाई किसने? जॉर्ज ग्रियर्सन ने। कौरवी यूज किया था भाई किसने? राहुल सांकृत्यायन ने। क्लियर है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अगला प्रश्न है कि पैसाची अपभ्रंश से कौन सी भाषा विकसित हुई है? भाई पैसाची अपभ्रंश से।
मराठी, गुजराती, पंजाबी या फिर राजस्थान। तो आप याद रखें पैशाची अपभ्रंश से विकसित होने वाली भाषा है वही आपकी पंजाबी। ठीक है, कौन सी है? पंजाबी। तो एमपीएसआई के लिए ये, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, ऐसे कठिन प्रश्न भाई एसआई में पूछे जाते हैं, हिंदी का लेवल बहुत सुपर रहने वाला है। ठीक है, प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है? भारोपीय परिवार की भाषा भी मराठी नहीं है या गुजराती, मलयालम नहीं है या फिर हिंदी। तो आप याद रखें कि भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है प्यारे साथियों मलयालम। ठीक है, विकल्प सी इसका सही जवाब है। ठीक है भाई, चलिए अगला प्रश्न है कि रायसेन जिले में, जी हाँ रायसेन जिले में बोली जाने वाली जो प्रमुख बोली है वो निम्नलिखित में से कौन सी है? विकल्प है कि रायसेन जिले में बोली जाने वाली प्रमुख बोली वही निमाड़ी है या बुंदेली या बघेलखंडी या मालवी। तो आप याद रखें इसका सही जवाब है वही बुंदेली। ठीक है, रायसेन जिले में बोली जाने वाली बोली कौन सी भाई? बुंदेली। नेक्स्ट प्रश्न के भाषा के जिन रूपों का प्रयोग साधारण जनता अपने समूह और घरों में करती है उसे क्या कहा जाता है? भाषा के उन रूपों को भाई क्या कहा जाता है? तो भाषा के ऐसे रूप जो कि साधारण जनता के द्वारा अपने खुद के समूह में, अपने खुद के घर में यूज किए जाते हैं, उस भाषा के स्वरूप को भाई बोली कहा जाता है। ठीक है, हर क्षेत्र में अलग-अलग बोली साथियों होती है। ठीक है, चलिए ऐसा ही का पूछा गया प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे क्षेत्रीय भाषा भी कहा जाता है? भाई क्षेत्रीय भाषा मातृभाषा को कहते हैं या ग्राम भाषा को, विभाषा को कहते हैं या संकर भाषा को। तो आप याद रखिएगा क्षेत्रीय भाषा कहा जाता है प्यारे साथियों विभाषा को। ठीक है, विकल्प बी इसका सही जवाब है। देखिएगा विभाषा एक प्रांत या फिर उपप्रांत में प्रचलित होती है। ठीक, कई बोलियों से मिलकर के विभाषा का निर्माण होता है। ठीक है, बोलियों से मिलकर क्या है भाई? विभाषा का निर्माण होता है। अगला फिर से प्लाटून कमांडर में ही पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश की प्रमुख जनपद भाषाएं निम्नलिखित में से कौन सी हैं? जनपद भाषाएं। ठीक, तो इसका सही जवाब साथियों विकल्प ए, बुंदेली, बघेली, मालवी, निमाड़ी, ये प्रमुख जनपद भाषाएं। रट लीजिएगा मेरे साथ साथ बोलेगा, प्रमुख जनपद भाषाएं बुंदेली, बघेली, मालवी, निमाड़ी। ठीक, चलेगा। अगला प्रश्न है कि मालवा क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा निम्नलिखित में से कौन सी है? मालवा क्षेत्र में मालवी बोली जाती है या बघेली, निमाड़ी बोली जाती है या बुंदेली? तो आप याद रखिएगा कि मालवा क्षेत्र में बोली जाने वाली जो भाषा है ये है साथियों आपकी मालवी। ठीक, विकल्प ए इसका सही जवाब है। देखिए याद रखिएगा मालवा में बोली जाती है भाई कौन? मालवी। निमाड़ी में बोली जाती है निमाड़ी, बघेलखंड में बोली जाती है बघेली, बुंदेलखंड में बोली जाती है भाई कौन सी? बुंदेली। क्लियर है। अगला प्रश्न है कि ब्राह्मी लिपि से किस लिपि का विकास हुआ है? अच्छा प्रश्न है भाई, ब्राह्मी लिपि से रोमन का लिपि का विकास हुआ या अरबी का, देवनागरी का या खरोष्ठी लिपि का? अच्छा प्रश्न है, तो आप याद रखें कि ब्राह्मी लिपि से विकास हुआ है देवनागरी लिपि का। ब्राह्मी लिपि से किसका? देवनागरी लिपि का विकास हुआ है। अगला प्रश्न है कि पुरानी राजस्थानी भाषा को कहते हैं, पुरानी राजस्थानी भाषा को क्या कहा जाता है? तो आप याद रखें कि पुरानी राजस्थानी भाषा को डिंगल कहा जाता है। ठीक, विकल्प डी सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि देवनागरी लिपि कैसी लिपि है भाई? देवनागरी लिपि जो है ये एक अक्षरात्मक लिपि है या वर्णनात्मक लिपि है या चित्र लिपि है या सूत्र लिपि है भाई देवनागरी लिपि। तो आप याद रखें देवनागरी लिपि साथियों अक्षरात्मक लिपि है। ठीक है, अक्षर लिखे जाते हैं इसमें। क्लियर, आगे बढ़ जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अक्षरात्मक लिपि कौन कौन सी है भाई? फारसी है, तेलुगु, उड़िया, गुजराती, देवनागरी और बांग्ला, ये सभी अक्षरात्मक लिपियां हैं। प्रश्न है कि जैन साहित्य के अनुसार कितनी लिपियां हैं? प्यारे साथियों बहुत अच्छा प्रश्न है, तो आप याद रखिएगा कि जैन साहित्य के अनुसार कुल 18 लिपि हैं। ठीक है, देखिए जैन साहित्य के अनुसार 18 और बौद्ध साहित्य के अनुसार हैं चौंसठ लिपियां। अच्छे से याद रखना, एमपीएसआई के लिए बहुत महत्वपूर्ण है ये। ठीक, जैन साहित्य के अनुसार 18 और बौद्ध साहित्य के अनुसार चौंसठ लिपि। प्रश्न है कि कौन सा आर्टिकल है जिसमें हिंदी को सर्वमान्य भाषा के रूप में विकसित करने पर बल दिया गया है? ठीक, तो इसका सही जवाब है आर्टिकल आपका तीन सौ इक्यावन में बल दिया गया है। ठीक, अगला प्रश्न है, प्रश्न है कि दो देशों के बीच पत्र व्यवहार जिस भाषा में किया जाता है उस भाषा को कौन सी भाषा कहते हैं? तो आप याद रखें दो देशों के बीच पत्र व्यवहार जिस भाषा में किया जाता है उस भाषा को राजनयिक भाषा कहते हैं। ठीक है, विकल्प सी सही जवाब है। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से भाषा की विशेषता कौन सी नहीं है? विकल्प भाई भाषा अर्जित संपत्ति है, जी हाँ। भाषा परिवर्तनशील होती है, जी हाँ। भाषा एक साधन है, जी हाँ। पैतृक संपत्ति नहीं होती है साथियों भाषा। ठीक है, तो विकल्प बी इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, अगला प्रश्न है, देखिएगा भाषा की अन्य विशेषताओं की अगर बात करें तो भाषा कठिनता से सरलता की ओर अग्रसर होती है, भाषा संयोगात्मक से वियोगात्मकता की ओर चलती है, भाषा का अर्जन अनुकरण के द्वारा किया जाता है। ठीक है, ये याद रखिएगा। चलिए प्रश्न है कि दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन वर्ष 2015 में आयोजित हुआ था, लेकिन ये कहाँ पर आयोजित हुआ था भाई दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन? तो आप याद रखें ये साथियों भोपाल में आयोजित हुआ था दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन। अगर आपने इससे पहले वाली क्लास देखी होगी, फर्स्ट क्लास जो हिंदी की थी, तो उसमें पूरे विश्व हिंदी सम्मेलन मैंने आपको कराए थे, जिसमें बारहवां जो विश्व हिंदी सम्मेलन है ये साथियों कहाँ पर हुआ था, कमेंट करके मुझे बताइएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते प्रश्न के वर्तमान समय में लगभग कितने लोग हिंदी भाषा का प्रयोग करते हैं?
तो आप याद रखें कि वर्तमान समय में हिंदी भाषा का प्रयोग 60 करोड़ लोग करते हैं। प्रश्न है कि किसमें भाई मैथिली भाषा बोली जाती है? बहुत अच्छा प्रश्न है। आप याद रखें कि मैथिली भाषा जो है ये किशनगंज में भी बोली जाती है, ठीक है। कहाँ? किशनगंज, बताइएगा। जी हाँ, और मुंगेर में भी, सीतामढ़ी में भी, ठीक है। विकल्प डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए प्रश्न है अगला कि भाई मीजो भाषा किस लिपि में लिखी जाती है भाई? मीजो भाषा, तो आप याद रखिएगा कि जो मीजो भाषा है ये रोमन लिपि में भाई लिखी जाती है, ठीक। इसके अलावा रोमन लिपि में अंग्रेजी लिखी जाती है, French, German, Spanish, Polish, Italian, ये सभी रोमन लिपि में भी लिखी जाती हैं, ठीक। किसमें? रोमन लिपि में। प्रश्न है कि ब्रज बोली किसके अंतर्गत आती है? अच्छा प्रश्न, तो आप याद रखिएगा कि ब्रज बोली जो है ये पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है भाई, ठीक है। ब्रज बोली किसके अंतर्गत? पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत। प्रश्न है कि भारतवर्ष में हिंदी को आप कौन से वर्ग में रखेंगे भाई? भारतवर्ष में राजभाषा या राष्ट्रभाषा, विभाषा या मातृभाषा? तो हिंदी को साथियों भारत में माना जाता है राजभाषा, ठीक। विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि हिंदी आकृति की दृष्टि से निम्नलिखित में से किस प्रकार की भाषा है भाई? आकृति की दृष्टि से, तो हिंदी आकृति की दृष्टि से जो है साथियों श्लिष्ट वियोगात्मक, कैसी श्लिष्ट वियोगात्मक प्रकार की भाषा है। क्लियर, विकल्प सी सही जवाब। प्रश्न है कि मानक हिंदी का आधार क्या है? मानक हिंदी का आधार खड़ी बोली है या पूर्वीय हिंदी या अपभ्रंश या परिनिष्ठित हिंदी? तो आप याद रखें कि मानक हिंदी का जो आधार है वो है प्यारे साथियों खड़ी बोली, ठीक। विकल्प ए सही जवाब है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सिंधी भाषा का संबंध किससे है भाई? पैसाची से, मगही से, ब्राचड़ से या शौरसेनी से? तो आप याद रखें कि सिंधी भाषा का जो संबंध है ये है साथियों ब्राचड़ से, ठीक है। विकल्प बी सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि पहला विश्व हिंदी सम्मेलन कितने प्रतिभागी देशों ने भाई इसमें भाग लिया था? पहले विश्व हिंदी सम्मेलन जो कि 1975 में साथियों आयोजित हुआ था, कहाँ पर? नागपुर में हुआ था, ठीक है। और इसमें साथियों भाग लिया था कुल 30 देशों ने। कितने भाई? 30 देशों ने भाग लिया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि दक्षिणी भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ पर है भाई? तो दक्षिणी भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय है आपका चेन्नई में। कहाँ पर है भाई? चेन्नई में है। देखिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ से भी बनेंगे, ठीक है। ये पेज काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके लिए। देखिए सबसे पहला प्रश्न कि महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय कहाँ पर है? ये है भाई आपका वर्धा में।
National book trust New Delhi, Hindi Sahitya Akademi New Delhi, Hindi Vidyapeeth Deoghar, Nagari Pracharini Sabha Kashi. ठीक, तो ये हैं आपके महत्वपूर्ण बनने वाले प्रश्न। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो और पीडीएफ आपको मिलेगा, उसमें जो है अच्छे से आप रिवीजन कर पाएंगे पूरे प्रश्नों का। चाहे तो ऐसे महत्वपूर्ण चीज़ों को आप अपने कॉपी में भी लिख लीजिएगा, ठीक है, नोट्स बना लीजिएगा। प्रश्न है कि ग्वालियर की बोली कौन सी है? तो ग्वालियर की बोली है साथियों बुंदेली। ठीक है, विकल्प ए इसका सही जवाब है। प्रश्न है कि पहाड़ी क्षेत्र में हिंदी की कितनी बोलियां हैं? तो आप याद रखें कि पहाड़ी क्षेत्र में हिंदी की दो बोलियां हैं। ठीक है भाई, नेक्स्ट प्रश्न है कि नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापक में कौन शामिल? तो आप याद रखें नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापकों में शामिल हैं शिव कुमार सिंह और बाबू श्याम सुंदर दास। ठीक, विकल्प ए इसका सही जवाब है। तो साथियों आज की इस क्लास में हमने तीन महत्वपूर्ण प्रश्न देखे। ऐसे ही सभी ये जो प्रश्न हैं इनके पीडीएफ आपको हमारे ऐप पर मिल जाएंगे। ठीक है, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लें, व्हाट्सएप पर आपको हर क्लास के लिंक भेजते हैं। इस वीडियो के नीचे, जी हाँ नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको जो है पीडीएफ की लिंक भी मिलेगी। ठीक है, तो वहां जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। क्लास को अपने हर एक मित्र के साथ शेयर कीजिएगा और बने रहें आप Tez Education के साथ।